राधा क्रिशन के प्रेम की कहानिया विश्वस्निय रूप से प्रसिद हैं और कई लोगों ने उन्हें सुना है राधा क्रिशन के प्रेम को परलोक, दिव्य, रूप से वर्नित किया गया है और उनका प्रेम पौरानिक और धार्मिक भावनाओं को प्रतिष्ठानित करता है, राधा कृष्ण की पहली मुलाकात के बारे में कई कथाएं प्रसिध हैं वैशनव साहित्य और पुरानों में बताया गया है कि जब कृष्ण व्रिंदावन में गोपियों के साथ नाच रहे थे तब उन्होंने एक विशेश गोपिका को आकरशित किया था, जो बाद में राधा के रूप में सामने आई इस कथा के अनुसार, राधा को कृष्ण की प्रेम और दिव्यता ने बहुत प्रभावित किया था और उन्हें कृष्ण के प्रती बेसुध हो गई थी इस प्रेम का विवरण रासलीला और अन्य कथाओं में व्यक्त होता है जहां राधा कृष्ण के प्रेम की गहराए और आपसी संबंध का वर्नन किया जाता है कैसे हुई थी प्रेम की शुरुआत राधा कृष्ण की प्रेम कथा मतुराक्षेत्र के गोकुल नगर में ही शुरू हुई थी और यह उनके बालपन के समय की गतिविदियों में हुई थी राधा ने कृष्ण को पहली बार देखकर उनके प्रती आकर्षन महसूस किया था और उनके दिल में एक विशेश भावना उदे हुई थी राधा कृष्ण के प्रेम की गहराए और उनकी लीलाएं ब्रजमंडल में बहुत प्रसिद हुई थी और यह प्रेम का था उनके भक्तों के बीच आगे बड़ी और प्रेम भक्ती की एक अद्भुत प्रतीक बन गई राधा कृष्ण के प्रेम की चर्चा आज भी भक्तों के बीच व्याप्त है और उनके प्रेम को आदर्ष माना जाता है कैसे बड़ी आगे प्रेम कहानी राधा की पहली मुलाकात के बाद उनके दिल में प्रेम और उत्साह की भावना उभराई थी उनकी आँखों में प्रेम और आकर्शन की जलक दिखाई दी और वे कृष्ण के प्रती आकर्शित हो गई उनकी आवाज में आनंद और प्रेम की चमक थी प्रिशन ने राधा के हरिदय को छू लिया और इस मिलन के लम्हों में राधा ने अपने आपको क्रिशन के प्रेम में खो दिया ये प्रेम कथा की सुन्दर शुरुआत थी जिसने राधा क्रिशन के प्रेम की गहराई और अनन्य भावना को दर्शाया